नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को ऐसे तीन फॉर्मूला दे दूं जिसकी मदद से आप लोगों की Mutual Fund Investing काफी इजी हो जाए, या फिर अगर आप लोग इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो वो काफी आसान हो जाए, तो फिर कितना बढ़िया होगा। दोस्तों मैं आप लोगों को कुछ ऐसे जिनको या फंड्स कैटेगरी बताऊंगा जिनकी मदद से आप लोग इस तरीके के गोल्स पे या फिर इस फॉर्मूले की मदद से वो रिटर्न हासिल कर सकते हो। दोस्तों मैं हूं रवि और आप सभी को फिर से हमारे और आपके चैनल पर स्वागत करता हूं। और आप सभी को मैं ये तीन फॉर्मूले में सबसे पहला फॉर्मूला देना चाहता हूं, वो है 15 15 15 का रूल। 15 15 15 का रूल क्या होता है दोस्तों कि अगर आप लोगों का गोल 15 सालों का है तो अगर कोई फंड या फिर आपके पोर्टफोलियो को पूरा रिटर्न अगर आप लोग काउंट करते हैं 15% का रिटर्न निकाल करके देता है और पंद्रह हजार रुपए अगर आप लोगों का पूरा पोर्टफोलियो पंद्रह परसेंट पंद्रह हजार रुपए investing हो रही है, अलग-अलग फंड्स में पाँच पाँच हजार रुपए जा रहे हैं आपके, तो आप लोगों का जो पैसा बनेगा दोस्तों वो बनेगा 1 करोड़ से ज्यादा। दोस्तों आप लोगों के सामने ऐसे फंड कैटेगरी में बता दूं, अगर आप लोग इंडेक्स को देखते हो तो पिछले 15 साल में लगभग 14 टू 15% रिटर्न निकाल करके दिया है इंडेक्स फंड ने। निफ्टी 50 की बात करते हैं, निफ्टी 50 को आप लोग इंडेक्स फंड के रूप में देखो तो वहां पे इसने इस तरीके के रिटर्न निकाल करके दिए हैं। दोस्तों अगला रूल है 15 15 30 का रूल। अब यहीं पे दोस्तों आप लोगों का 15% का रिटर्न पंद्रह हजार रुपए अगर आप लोग investing करते हैं और आप लोग वही 30 इयर्स तक लेकर के जाते हैं तो आप लोगों का पैसा 10 करोड़ रुपए से ऊपर का बनेगा, लगभग साढ़े दस करोड़ रुपए बनेगा। और जो आप लोगों का इन्वेस्टमेंट होगा यहाँ पे ऑलमोस्ट 50 टू 60 लाख के बीच में होगा, ऑलमोस्ट 50 लाख रुपीस आप लोग मान सकते हो। दोस्तों है ना यहाँ पे कंपाउंडिंग का सबसे बढ़िया बेनिफिट। तीसरा रूल दोस्तों या फिर तीसरा ट्रिक जो आप लोगों को करना है वो ये है कि आप लोग अगर 5 साल भी मिस करते हो तो आप लोग कितना बड़ा अमाउंट खोते हो, इसका कैलकुलेशन मैंने लिख करके रखा है। मान लीजिए दोस्तों आप लोग पांच हजार रुपए की एसआईपी करते हो और आपकी एज है 30 साल और आप लोग investing को ले जाते हो 25 साल तक, तो जो आप लोगों का फंड क्रिएट होगा वो क्रिएट होगा 12% के रिटर्न पे 84 लाख रुपीस, ठीक है। वहीं पे दोस्तों अगर आप लोग 25 साल के हैं और अपनी investing जर्नी स्टार्ट करते हैं और अगर आप 55 साल के हुए, यानी कि आपने 30 साल पे स्टार्ट किया तो 25 साल पे 55 साल, तो अगर आप 25 साल पे स्टार्ट किए होते और वही आप लोगों की एज 55 साल होती और आप लोग 5000 रुपए की एसआईपी कर रहे होते तो लास्ट 10 ईयर की हम लोग बात करें तो 15% का रिटर्न निकल करके आया है। बाकी अगर हम लोग 12% के सीएजीआर पे कैलकुलेट करें तो आप लोगों का ऑलमोस्ट 1.52 सीआर रुपीस बनेगा दोस्तों, यानी कि लगभग 1.5 करोड़ रुपए आपका पूरा Wealth क्रिएट होगा, जिसमें अगर आप लोग केवल 5 साल के डिफरेंस में देखते हो तो अप्रॉक्स 68 लाख रुपीस आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो दोस्तों ये तीन स्ट्रैटेजी फॉलो करो या फिर इन तीन फॉर्मूला को कभी मत भूलना। आप लोग अपने investing को रोकना मत और जितना जल्दी से जल्दी हो सके स्टार्ट करो और अपने Mutual Fund पोर्टफोलियो में कुछ अच्छे इंडेक्स फंड को शामिल करो, अपने डेट को शामिल करो, जिससे कि आप लोगों का पोर्टफोलियो हर एक सिचुएशन में, हर एक इवेंट में, जैसे कि कोविड इवेंट आया था, मार्केट काफ़ी डिप हुआ था, तो डेट फंड्स ने आप लोगों के पोर्टफोलियो को बचा करके रखा था। और अगर आप लोग Mutual Fund में इस तरह के डिप में और यूनिट्स को बाई करते हैं, इस तरह की you know opportunity में इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आप लोगों का रिटर्न और अच्छा बन सकता है। 15 प्लस, 16 प्लस या इवन 20% तक आप लोग रिटर्न निकाल सकते हैं। दोस्तों आप लोगों को अपने Mutual Fund स्ट्रैटेजी को सीखना है तो मैंने लर्न Mutual Fund की एक प्लेलिस्ट बना रखी है, उसको जाकर के आप लोग देखिए, उसमें बहुत कुछ इस तरह की बातें करी है जिसमें आप लोगों को Mutual Fund से बहुत कुछ सीखने और समझने को मिलेगा। I hope ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों को लगता है कि उनकी भी मदद कर सकता है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना बोलें और बेल आइकन क्लिक करेंगे तो इस तरह की वीडियोस आप लोगों तक नोटिफिकेशन के थ्रू आती रहेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।